तो फ्रेयान साज मैं आपके साथ सेयर करने जा रही हूँ चीकन चीज ललीपॉप्स बहुत ही सिंपल से रस्पी है इसे आप 10-15 मिनिट में बना के तियार कर सकते हैं और यह बहुत ही टेस्टी मज़े की बनके तियार होती है तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक मिक्सर जाल ले लेंगे यहाँ पर मैंने लिया है 300 गराम बोलनेश चीकन इसे मैं अच्छे से वास करके इसका पानी निकाल लिया है ध्यान आप इस बात कर दे कि इसमें बिल्कूल ही पानी नहीं होना चाहिए इसी के साथ इसमें हम डालेंग सबसे पहले इसमें हम डालेंगे आधी चोटी चमच धनिया पौडर आधी चोटी चमच लाली मिज पौडर आप कम यह ज्यादा कर सकते हैं अपने टेश को करिन और आधी चोटी चमच जीरा पौडर डालेंगे और आधी चोटी चमच का पौडर और एक चोटी चमच मिक्स अगर आपको पसंद है तो डाले वन्हाँ इसके बेगार भी आप बना सकते हैं इसे के साथ इसमें हम डालेंगे एक छोटी चमच अधर कलेसन का पेष्ट और एक छोटी चमच नमक डालेंगे तो नमक के आप अपने टेस्ट करून साय डाल सकते हैं अब यह सारे चीजहों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है अब इसमें डालेंगे एक छोटी चमच तेल आप इसके जगह घी या बटर भी डाल सकते हैं इसे यह सोप्ट बनती है और इसे डालके अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो इसे मैंने अच्छे से मिक्स क तीन बेरेर को मैंने बारिक पीस लिया है और यहां पर हम चीज कीव ले लिया है इस तरह से और साथ ही हमने यहां पर अश्टिक ले लिया है अब हम क्या करेंगे इस तरह से एक चीज लेंगे और इसमें अश्टिक करते जाएंगे तो इस तरह से सारे चीज में अश्टिक कर घ् ép प्लिया है अब हम क्या करेंगे थोरा से हाथों में तेल लगाएंगे आब से अभर इस थोरा सा पोसल लेंगे और इससे राउंड अब इस तरह से से एक अस्टिक लेंगे और इसके ऊपर चारोग तरफ से अच्छे से cover करेंगे बस ध्यान रहे कि आपको चारो तरफ से अच्छे से cover करना है ताकि जो इसमें चीज है वो बाहर से दीखे ना नहीं तो जब इससे हम fry करेंगे तो तेल में मेल्ट हो के चीज बाहर नी करने लगेगी और इसके उपर थोड़ से तेल लगा के इसे चीकना कर लेंगे तो यह देखिए एक अश्टिक बन के तियार हो गया है तो इसी तरह से सारे बना के तियार कर लेंगे बस सबसे पहले आपको हाथों में तेल लगा लेना है और थोड़ सा आप पोसलने लिजिए इस तरह से और इसे राम सुप देखे इसे हलका सा फैला लिजिए और इसके उपर इस तरह से अश्टीक रखिए और इसे अच्छे से कोवर कर दिजिए बहुत ही असान है इसे बनाना और यह बहुत ही जल्दी बन जाती है आप चाहे तो इस अश्टेश पर इसे बना के फ्रीज भी कर सकते हैं पहले आप इसी तरह से इसे एक घंटे के लिए फ्रीजर में रख दिजिए जब यह थोगा सा हाड हो जाए तो इसे आप जीपर लोक बैग में या एयर टाइट कंटेनर में रखके इसे आप एक सब्ताय के लिए अश्टोर कर सकते हैं जब भी आपको बनाना हो तो पहले उसे आप फ्रीजर से निकाल लिए उसके बाद अंडे में डीप किजिए और ब्रेट कर में कोट कर लिजिए तो इसे हम अश्टोर नहीं करेंगे अभी, तो हम क्या करेंगे, अंडे में डीप कर लेंगे, और ब्रेट करम में कोट कर लेंगे, तो ब्रेट करम में आपको अच्छे से कोट कर लेना है, इस तरह से, तो इसी तरह से सारे बना के तियार कर लेंगे, पहले आप अंडे में डी करम होने के लिए रख दिया था तो तेल अच्छ द्यां की तेल हो गया ह मैं देल हो गया है जाथ इसेगा एक साइट एंप छो पार टो नहीं अटो दिलेंगे और ये टो ऑठान रखते और यहाँ पर देखिए इसका color change हो गया है और यह अच्छे से fry हो गया है तो आप इसे हम निकाल लेंगे और आप देख सकते हैं देखें कितनी टैंटी लग रही है और यह बहुत ही tasty लगती है इसी तरह से second batch का भी fry कर लेंगे अगर आज की recipe आपको पसंद आ रहे हैं तो वी chicken cheese lollipops बनके त्यार हो गया है अब इसे हम serve करेंगे तो लीजिए बहुत ही tasty और बहुत ही yummy chicken cheese lollipops बनके त्यार है इस recipe के एक बड़ मेरे तरीके से जरूर ट्रय किजिएगा यह आपको बहुत पसंद आएगी और इसे बनाना भी बहुत आसान है और यह बहुत ही कम टाइम बस इतना ही उमीद करते हूं कि आज की recipe आपको पसंद आई होगी recipe पसंद देती वीडियो को लाइक शेयर करें और आभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना फिब्रक देना ना भूलें